हेलो दोस्तों स्वागत है एक और नए वीडियो में आपका आज का ये वीडियो वाटसेप के सेटिंग को लेकर है वाटसेप तो आज कल लगबख सभी लोग इस्तमाल में ले रहे हैं लेकिन इसमें कुछ छोटे छोटे सेटिंग्स ऐसे भी हैं जिसे आपको जान लेना चाहिए क्योंकि इन सेटिंग्स की जरूरत कहीं पर भी पर सकती है वाटसेप के सिक्रेट सेटिंग का एक और वीडियो इसी चैनल पे पहले से अपलोड है इसे देखने के बाद उस वीडियो को जरूर देखना जिसका लिंक डिस्क्रिप्सन में मिल जाएगा ये वीडियो उस वीडियो का दूसरा पार्ट है तो देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं पहरे सेटिंग की बात किया जाए तो इसमें आप चाहें तो किसी भी वीडियो का कुछ पार्ट जियाइफ में कनवर्ट करके भेज सकते हैं जियाइफ इमेज एक चलता फिरता इमेज होता है जिसे अलग-अलग साफ्ट्वेर या अप्लिकेशन से क्रियेट किया जाता है लेकिन अब से आप वाटसेप में भी ये काम कर सकते हैं जैसे आप कहीं से भी कोई वीडियो सेंड करते हैं मैं एमेज पलेयर से सेंड करके दिखा देता हूँ किसी भी वीडियो को सेंड करने के लिए वीडियो को सेलेक्ट करके सेंड टू वाटसेप पे जैसे ही किलिक करते हैं वीडियो सेंड करने से पहले आपको एक edit का option मिल जाता है जिसमें वीडियो की size और duration दिखाया जाता है आपको इसके timeline में दोनों तरफ से घटा कर वीडियो को 6 second कर लेना है जैसे ही 6 second वीडियो का duration हो जाएगा यहां उपर दो बटन आपको मिल जाते हैं वीडियो और GIF फाइल का simply आपको GIF पर किलिक करके जिस part का आपको GIF फाइल चाहिए उस part को select करके simply send कर देना है आप जिसके पास send करते हैं वहां पर इस वीडियो का GIF image पहुँचेगा इस tool में और भी बहुत कुछ कर सकते हैं मैं दोबारा से एक और वीडियो send कर लेता हूँ आप चाहे तो कहीं से भी वीडियो send कर सकते हैं सारी setting वही मिलती है यहां पर GIF जिस part का लेना है उसे select करने के बाद उपर बने three button image text pencil इसका भी इस्तमाल कर सकते हैं जैसे अगर किसी part को highlight करना है या कुछ लिखना चाहते हैं वह सभी उपर बने tools से कर सकते हैं और साथ में image text का color और size छोटा बड़ा भी कर सकते हैं जैसा कि आप देख सकते हैं अगली setting उनके लिए हैं जिनका number अंचाहे लोग अपने group में add कर लेते हैं और हमेशा परसान होते रहते हैं और अगर आप group से बाहर भी निकल जाते हैं तो दूसरा फिर से group में add कर लेता है जैसे यहाँ पर एक group है जिसे मैं जानता भी नहीं और हमें नौच आते हुए भी इस group में add कर लिया गया और बेकार के sms का भंडारा लगा हुआ है अगर मैं इस group से निकलता भी हूँ तो कोई फायदा नहीं वह फिर से हमें add कर लेगा इसके लिए एक simple सा तरीका है जिसका यूज़ कर सकते हैं इसके लिए WhatsApp के main page पर उपर बने three dots पर किलिक करके settings में आ जाना है settings में आने के बाद account में आ जाना है एकाउंट में आने के बाद privacy में आ जाना है privacy में आने के बाद scroll करके थोड़ा सा नीचे आना है इसके बाद group में आ जाना है यहाँ पर Every On पहले से Select मिलता है जिसका मतलब कोई भी किसी भी गुरूप में आपको Aid कर सकता है और दूसरा My Contact जिसका मतलब जितना आपके Mobile में Save Contact है उतने ही लोग आपको गुरूप में Aid कर सकते हैं और तीसरा जितने Contact को आप Select करेंगे उतने लोग ही आपको गुरूप में Aid कर सकते हैं इनमें से कोई भी एक Select करने के बाद नीचे Done बटन पर किलिक करके Back आ जाना है आपका Problem Solve हो जाएगा तीसरा सेटिंग उनके लिए हैं जिनके पास बहुत सारे Groups और बहुत सारे Messages आते रहते हैं और सभी के Message को आप Read भी नहीं कर पाते हैं सभी के सामने Notification का एक Symbol बना राता है कि इन्होंने इतने Message किये इस Group में इतना Message है और आप चाहते हैं बिना Group या Contact को Open किये बिना SMS को Read किये ये Symbol हट जाए इसके लिए उस Group या Contact को Long Press करके Select कर लेना है और उपर बने 3Dart पर किलिक करके Mark as Red पर किलिक कर देना है आप चाहें तो सभी को एक साथ Select करके Mark as Red कर सकते हैं चौती सेटिंग उनके लिए है जो नोटिफिकेशन से परिसान रहते हैं कोई एक दो Group ऐसे होते हैं जिन में बार बार Message आते रहते हैं और जितना भी Message आता है उतनी बार Mobile की घंटी बसती रहती है बार बार Notification आने के चकर में अपने किसी खास फ्रेंड का भी SMS अंदेखा हो जाता है तो इसके लिए जिस जिस Group में ज्यादा SMS आते हैं सिर्फ उसके Notification को बंद कर सकते हैं जिसका भी Notification बंद करना चाते हैं Simply Long Press करके उसे Select कर लेना है और उपर बने Speaker पर किलिक करके Always को Select कर लेना है अगर आप चाते हैं उसका Notification भी Not So हो तो So Notification को Uncheck रहने दें और अगर Silent रहते हुए भी Notification So करना चाते हैं तो इसे Check करके OK कर देना है और अगर आप चाते हैं एक हफते या 8 घंटे भी उसे Silent कर सकते हैं आपकी मर्जी इतना करने के बाद उन सभी का Message तो आएंगे लेकिन आप परिसान नहीं होंगे और साथ में उनके सामने एक Symbol भी बन जाता है जिसे आपको पता चलेगा कि इनका Notification Silent है पांचमा सेटिंग उनके लिए हैं जिनको अपने Vice Record करके सुनके Confirm होके भेजना चाते हैं जिसे ये पता चले कि उनकी आवाज सही से रिकार्ड हुआ है की नहीं तो इसके लिए Simply जैसे आप अपना Vice Record करके भेजते हैं वैसे ही अपना Vice Record करना है और जैसे ही आपका Vice समाप्त हो एक बार Back Button प्रेस कर देना है जिससे आपका Vice वहीं पर रुख जाएगी और फिर से उसी Contact या Group को Open करना है और Play Button पर किलिक करके सुनके पूरी तरह संतुष्ट होकर भेज सकते हैं या फिर कोई गलती हुआ है तो इसे Delete भी कर सकते हैं और फिर से Record करके भेज सकते हैं तो कौन सा ट्रिक आपको पसंद आया कमेट में जरूर बताना मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक थांक्स वर वाचिंग झाल